Hello friends, welcome back to pretty corner. Radhe Radhe दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सरल तरीके से घट स्थापना कैसे करी जाती है। तो देखिए, सबसे पहले आप इस तरीके का मिट्टी का कोई बर्तन ले लीजिएगा ज्वारे बोने के लिए। तो आप मिट्टी का ले सकते हैं, स्टील का भी ले सकते हैं और उसमें आप मिट्टी भर लीजिएगा। और अब हमें जो चाहिए, तो आप अगर ऐसे जो लेंगे तो वो अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। तो ये देखिए, भीगे हुए जो लेंगे हम यहाँ पर। एक रात पहले ही मैंने इन्हें भिगो दिया था। इससे आपकी खेतरी बहुत ही हरी भरी और बहुत ही अच्छी होगी और बहुत ही जल्दी से आपके जो हैं जो अंकुरित हो जाएंगे। तो देखिए, अच्छे से हम इस तरीके से फैला के अपने सारे मिट्टी के ऊपर इसे फैला लेंगे। और अब हल्का हल्का सा पानी का छींटा देंगे हम, ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है इसमें। जो कैसे बोएं इस पे मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है, आप उसे जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। और अगर आप अलग से कुंडे में साइड में रख के बोना चाहते हैं तो आप इस कुंडे को साइड में रख दीजिएगा, नहीं तो हम इसी के ऊपर घट स्थापना कर देंगे। और आप इसके ऊपर मोली भी जरूर से बांध दीजिएगा। और अगर आप अलग से घट स्थापना कर रहे हो तो आप एक प्लेट में चावल या अष्टदल कमल बनाकर उसके ऊपर अपना कलश रखेंगे। तो ये देखिए, हम कलश ले लेंगे। कलश आप मिट्टी का, तांबे का, पीतल का कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने आज पीतल का कलश लिया है और इसे हम बिल्कुल सेंटर में रख देंगे हमारे ज्वारे के। तो आप इस तरीके से बैलेंस बिठा के इसे रख दीजिएगा। और अब इसके कंठ पर हम इस तरीके से मोली बांध देंगे। कलश के कंठ पर आप मोली या कलावा जरूर बांधें और अगर पहले से बंधा हो तो उसे खोलकर आप नया बांधें। और उसके बाद साफ जल से आप अपने जो है कलश को कंठ तक भर दीजिएगा इस तरह से। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे गंगा जल। तो गंगा जल बहुत ज़रूरी होता है डालना, तो इस तरीके से आप गंगा जल डाल दीजिएगा। आप चाहें तो पूरा गंगा जल से भी इसे फिल कर सकते हैं या थोड़ा सा भी डाल सकते हैं। और देखिए, थोड़ा खाली था ना तो मैं इसे और पानी से भर दूंगी। आपको बिल्कुल कंठ तक ही इसे भरना होता है, खाली नहीं रखना होता। और ये देखिए, अब हम इसके अंदर डालेंगे एक सुपारी और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी की गांठ। आपके पास अगर गांठ ना हो हल्दी की तो आप सूखी हल्दी भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी चांदी का सिक्का। आप चाहें तो नॉर्मल वाला सिक्का भी डाल सकते हैं, दोनों में से जो आप चाहें वो एक डाल दीजिएगा। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से अक्षत, यानी कि थोड़े से चावल डालेंगे हम इसमें। और अब हम इसमें थोड़ी सी रोली डाल देंगे। और अगर आपने मिट्टी का कलश लिया है तो आप उसे एक दिन पहले पानी में भिगो के रखिएगा, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा पानी सोखता है। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी ध्रुवा घास और थोड़े से फूल। फूल भी आप कोई भी डाल सकते हैं, लाल पीला कोई भी। और अब इसमें हम पल्लव लगाएंगे तो आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह कितने भी ले सकते हैं। तो आप उन पे इस तरीके से तिलक कर लीजिएगा। और ये जो हम कलश में पल्लव लगाते हैं ये आप आम के ले सकते हैं, अशोक के ले सकते हैं और पान के भी ले सकते हैं। तो आज मैंने यहाँ पर अपने जो है अशोक के पांच पल्लव ले लिए हैं और उन पे तिलक कर लिया है। इसके बाद हम अपने लोटे के कंठ पर भी इस तरीके से पाँच, सात, नौ, ग्यारह कितनी ही बिंदी लगा देंगे, तिलक कर लेंगे और बहुत अच्छे से दिल से हम माता रानी का स्वागत करेंगे।
और अब ये देखिए, हम एक प्लेट ले लेंगे, उसके ऊपर आपको चावल भर लेने हैं और उसको आपको कलश के ऊपर रख देना है। और अब हम यहाँ पर अपने कलश के ऊपर भी स्वास्तिक बना लेंगे, क्योंकि किसी भी पूजा में हमारा स्वास्तिक का चिन्ह बनाना बहुत ही उत्तम माना गया है। तो इस तरीके से हम स्वास्तिक बना लेंगे। आप ओम बना सकते हैं साथ में ही साइड में, तो आपका जैसा मन करे आप अच्छे से वैसे इसे सजा लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर मैं ये सवा मीटर लाल रंग का कपड़ा ले रही हूँ, आप चाहें तो चुन्नी भी ले सकते हैं। और ये देखिए, ये मैं बांध रही हूँ बीड़ा या भेंट कहते हैं इसे। आपकी जो भी मनोकामना होती है उसके लिए ये बांधा जाता है और ज़रूर पूरी होती है। ये कैसे बनाना होता है इसकी वीडियो चैनल पर आपको मिल जाएगी, उसे भी ज़रूर देखिएगा और आप देखेंगे आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। तो ये भेंट ना हम इसी नारियल में बांध के इस तरीके से रख देते हैं। और अब आप इस तरीके से ऊपर से चुन्नी या कपड़ा कुछ भी लपेट दीजिएगा और इसको ना कलावे से अच्छे से सील कर दीजिएगा आप। तो ये देखिए, इस तरीके से चारों तरफ से अच्छे से हम गोल गोल घुमाते हुए कलावा लपेट देंगे। याद रखिएगा, इस कलावे में गांठ नहीं बांधी जाती है, इसे अच्छे से लपेट के ना बस यूं ही तोड़ दिया जाता है। गांठ मत लगाइएगा आप अपनी भेंट के ऊपर, अपने नारियल के ऊपर। और ये देखिए, ये जो नारियल का मुख है ना, ये पूजा करने वाले के सामने होना चाहिए। और ये नारियल की चोटी है। और नारियल का मुख क्या कहाँ होता है, कैसे होता है, कैसे रखना चाहिए, पूरी डिटेल में मैंने वीडियो बना के चैनल पे डाल रखी है, उसे ज़रूर चेक कीजिएगा, आपके सारे डाउट ज़रूर क्लियर होंगे। और ये देखिए, इस तरीके से हमने यहाँ पर रख दिया है। अब थोड़े से फूल चढ़ा दीजिएगा आप अपने घट पे। तो ये देखिए, ये हमने बहुत ही सरल तरीके से हमारे घर पर घट स्थापना कर ली है। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।